बॉलिवुड और टीवी शोज की निउस चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटिस निउस सबसे पहले पाने के लिए सल्मान खानेक पर किसी से खुश हो जाए तो मानो उसकी जिंदगी ही बना देते हैं लेकिन अगर भायजान को किसी पर गुसा आ जाए तो वो उसके जिंदगी बरबात कर देते हैं हालहे में हमने आपको इस बात के जानकारी दी थी कि सल्मान अर्जन और मलाइका के रिष्टे से काफी नाराज हैं जिसके चलते उन्होंने अर्जन और बोनी कपूर को खान फैमली में आने से बैन कर दिया है सल्मान खान अपरिल से दबंग 3 की शूटिंग स्टार्ट करने वाले हैं लेकिन दबंग और दबंग 2 की तरह दबंग 3 में मुनी मलाइका की कोई जलक देखने को नहीं मिलेगी अर्वास से डिवोस ले चुकी मलाइका दबंग 3 से बाहर हो चुकी है जब से मलाइका और अर्जुन का अफैर सरे आम हुआ है सल्मान ने उन से बात करना तक छोड़ दिया है हम आपको बता दें कि साल 2010 को रिलीज हुई दबंग में मलाइका ने मुनी बन कर ना से सल्मान हान के साथ चुका लगाया था बलकि मलाइका ने 2012 को रिलीज हुई दबंग 2 को भी अपनी एक्स हस्बन अर्वास के साथ मिलकर प्रिट्यूस किया था इस फिल्म में भी मलाइका नी कैमियो किया था लेकिर अब वक्त बदल चुका है एक तरफ जहां पर मलाइका का अर्वास से जिबोस हो चुका है तो वहीं दूसरी तरफ अर्जन कपूर के साथ खान फैमिली की एक्स बभू का रिश्टा अब खुल कर सामने आ चुका है और इससे सल्मान खान का मूर काफी खराब हो गया है यही वज़ा है कि सुल्तान ने अब दबंग 3 से मलाइका को पूरी तरहा से दूर कर दिया है यानि इस बार ना तो मलाइका दबंग 3 में आइटम डांस कर पाएंगी और ना ही वो दबंग सीरीज की अगली फिल्म में अरवास के साथ को प्रोड्यूसर बन पाएंगी अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो उसे लाइक करें और अपने व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं